हेलो दोस्तों, कल मार्केट क्लोज होने के बाद में inflation data आया है। क्यों कह रहा हूं कि ये खबर बाजार को हिला देगी। inflation data के ऊपर मैंने एक पहले भी वीडियो बनाया था, आपने यूट्यूब पे देखा होगा कि इलेक्शन खत्म हुए हैं, अब धीरे-धीरे हमारा इन्फ्लेशन बढ़ेगा। इसका इंपैक्ट मार्केट के ऊपर आ सकता है, पॉसिबिलिटी है कि मार्केट रिएक्ट करे। बट आपको एक चीज समझना जरूरी है गाइस, एक छोटी सी अनाउंसमेंट, नेक्स्ट संडे को एक WEBINAR कर रहा हूं। फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जिसका नाम है secret scalping formula. High accuracy के साथ में आप लोगों को सिखाने जा रहा हूं WEBINAR में। प्रॉपर कैलकुलेशन है Magical Levels के साथ में। स्कैल्पिंग बोलना मेरे लिए इजी है, वैसे आपको वहां से ट्रेंडिंग ट्रेड भी मिलते हैं, तो आप ज्वाइन कर सकते हो फ्री टेलीग्राम चैनल, वहीं पे ही WEBINAR का लिंक आएगा। आप यार इंडिपेंडेंट होके ट्रेड करो, तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करना। मार्केट अभी टॉप पे है और मार्केट को रीजन चाहिए होता है Profit बुकिंग के लिए। inflation data रीजन दे रहा है कि हो सकता है कि मार्केट में करेक्शन हो जाए थोड़ी बहुत। अगर मार्केट इसके ऊपर रिएक्ट करती है तो हो सकता है कि 2-3% का Profit बुकिंग नेक्स्ट वीक में आपको देखने को मिले। फाइनेंशियल सेक्टर ने उस चीज का सिग्नल भी दे रखा है। वीडियो छोटा बनाने की कोशिश करूंगा, ध्यान से समझना। इन्फ्लेशन के ऊपर आपके लिए मैंने वीडियो बनाया था जस्ट इलेक्शन रिजल्ट के बाद में, जब मार्केट 23,4500 के आसपास एक लाइव सेशन किया था हमने, आपके साथ में शेयर किया था कि inflation data अगर आप देखोगे 2020 से लेके 19 में क्या था जब इलेक्शन आए थे, 20 के बाद में आफ्टर इलेक्शन अपसाइड के लिए गया था इन्फ्लेशन और फिर अपसाइड में इंटैक्ट रहा। कब तक रहा? 2023 तक, नवंबर, अक्टूबर नवंबर तक। उसके बाद में जैसे ही इलेक्शन नजदीक आने लगे तो इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया गया धीरे धीरे करके और 4.75, 4.50, 80 के आसपास इंटैक्ट किया। अब आपका जून मंथ का रिजल्ट के बाद में जो इन्फ्लेशन आया है वो बढ़ के आया है। उसके दो तीन रीजन है, समझेंगे आराम से। इन्फ्लेशन कितना बढ़ के आया है, एक्सपेक्टेड था कि हमारा 4.80 के आसपास रह सकता है, जो कि आया है बढ़ के 5.08। जो प्रीवियस था वो था 4.80, फॉरकास्ट था 4.80 ही, राइट। और हमारे आरबीआई गवर्नर ने प्रेडिक्ट किया था कि Q1 का जो हमारा इन्फ्लेशन है वो रह सकता है 4.9 के आसपास। ध्यान से समझना, क्वार्टरली रह सकता है 4.1, 4.9 और फॉरकास्ट था 4.80, आया है कितना 5.80। It means market immediately react कर सकती है। अब ये मंथली तो 1% बढ़ के आया है, जिसका मार्केट रिएक्शन ले सकती है अगर उसको मंथली बेसिस लेना हो। आरबीआई गवर्नर ने कहा था जब भी, मैंने आपको क्या कहा, क्वार्टरली 4.9 आना चाहिए, राइट, इन्होंने एक्सपेक्ट किया था। अगर आप काउंट करोगे यहां पे, जून मंथ का ये है जो जुलाई में अभी रिलीज हुआ है, मई मंथ का डाटा ये है जो जून में रिलीज हुआ था, और ये है मई मंथ का, अप्रैल मंथ का, जो मई में रिलीज हुआ था। अगर आप देखोगे तो क्वार्टरली अगर आप चेक करोगे 4.80, 4.83, 4.75 ये है। अगर इसको आप कैलकुलेट करोगे तो ये आता है निकल के 4.88 के आसपास लगभग, और जो एक्सपेक्ट किया था वो क्या था 4.9, यानी कि ऑलमोस्ट सेम। उस नंबर के हिसाब से देखें तो ऑलमोस्ट सिमिलर है। अब ये इस डाटा के ऊपर इंपैक्ट कहां से आया? कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का जो जैसे inflation data निकालते हैं उसके लिए कैलकुलेट करते हैं हमारे हर कैटेगरी को, जैसे हाउसिंग सेक्टर को या फिर आपका फूड इंडस्ट्री को। तो सबसे ज़्यादा इंपैक्ट कहां पे आया है आज की डेट में आपको देखने को मिलेगा आने वाले टाइम में। जितने भी हमारे टी स्टॉक्स हैं उनके ऊपर प्राइस हाइक होता हुआ दिखेगा because of flood situation. बहुत सारी जगह पे फ्लड आया है जिससे टी की जो खेती करते हैं उसके ऊपर इंपैक्ट आया है। जितने भी फूड बेवरेजेस वाले प्रोडक्ट हैं उनका डाटा जो है वो ऑलमोस्ट 50% बढ़ के आया है। 50% बढ़ के का मतलब क्या है, जैसे आपको आने वाले टाइम में दिखेगा कि चाय का पैकेट जो आपको मान लिया कि 100 रुपए का मिलता था वो 110-20 का मिलेगा। प्याज और जितने भी आपको, अ, ग्रोसरी आप बाई करते हो, सब्जियां बाई करते हो, वेजिटेबल लेते हो, उनका प्राइस भी बढ़ रहा है because of ये जितना अभी बारिश वारिश होगी उसकी वजह से, तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा, उनके प्राइजेस बढ़ेंगे। प्राइजेस बढ़ेंगे तो हमारा inflation data भी बढ़ के आ रहा है धीरे धीरे करके। कितना हो गया महंगाई दर? ऑलमोस्ट डबल। आप सब्जी लेने जाओ, आपने रोजमर्रा की चीजों में देखा करो ना, आपका ये जो प्याज पटेटो ये तो आप खरीदते हो, इसका प्राइस ऑलमोस्ट डबल हो गया है। जो जून मंथ में रिलीज हुआ था मई का डाटा, वो था 4.7 के आसपास। एक्सपेक्ट किया था कि हज-, एक से 2% बढ़ सकता है, जो बढ़ा है ऑलमोस्ट डबल। अब ये डबल अगर बढ़ा है तो हमारे जितने एफएमजी, अ, स्टॉक्स हैं उसके ऊपर इंपैक्ट आ सकता है। ओवरऑल निफ्टी में आपको देखने को मिल सकता है इन सारी न्यूज का और इन्फ्लेशन का इफेक्ट। हो सकता है कि मार्केट बजट से पहले जो बनता भी है प्रॉफिट बुकिंग आए, उसका रीजन ढूंढ रही थी, तो ये हो सकता है कि यहां से, अ, एक या दो दिनों के लिए डाउन साइड में प्रॉफिट बुकिंग आए और आपको 24,000 के आसपास मार्केट देखने को मिले 3 से 4 दिनों में, जिसकी पॉसिबिलिटी बनती है अगर मार्केट ने inflation data के जून मंथ के ऊपर रिएक्ट किया तो। अब वो मंडे को मार्केट ओपन होगी, उसके बाद में मार्केट का मूड माहौल पता लगेगा। अगर मार्केट ने नेगेटिविटी पकड़ी तो फिर ये कंटिन्यू रह सकता है। फाइनेंशियल सेक्टर वैसे ही वीक है अभी बिफोर बजट, क्योंकि पैनिक है क्या आता है बजट में निकल के, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट बजट रहेगा इस बार का, क्योंकि इलेक्शन के बाद का रिज-, अ, जो बजट है उसमें स्ट्रेट फॉरवर्ड हार्ड डिसीजन लिए जाते हैं। इन डिसीजन का इंपैक्ट देखने को आपको मिल सकता है इस बजट सेशन में। तो उससे पहले मार्केट अपने आप को कूल डाउन जरूर करेगी और नेक्स्ट वीक बड़ा रोलर कोस्टर वाला रहेगा। मंडे के लिए एक लाइव सेशन कल करेंगे, उसको आप देख लेना, आपको थोड़ा सा प्लानिंग एज पर डाटा समझ आएगा कि मंडे को हम कैसे प्लान कर सकते हैं, क्या strategy रख सकते हैं अपने trading के लिए। नए हो चैनल पे गाइज लाइक सब्सक्राइब और शेयर योर रिस्पॉन्सिबिलिटी। मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you so much for watching, bye bye, take care, खुश रहो, मजे करो।